हलो फ्रेंड्स वेलकम तू धिमान राजे धिमान यूट्यूब चैनल एंड फेस्बूप पेज इस टाइब के इंटीग्रल को सोल्ब करने के लिए क्या करते हैं सबसे पहले हम जिदो नियूमिरेटर में वन वान को लिखते हैं साइन स्क्वेर एक्स प्लस को स्क्वेर एक्स साइन स्क्वेर एक्स प्लस को स्क्वेर एक्स क्योंकि साइन स्क्वेर एक्स प्लस को स्क्वेर एक्स भी वन के ही बराबर होता है उसके बाद डिनोमिनेटर से हम इसको डिवाइड कर देते हैं दोनों टरम्स को अलग से यह बनेगा sin square x over sin square x into co square x dx plus फिर पहले sin square x को divide किया फिर co square x को divide किया और denominator में as it is sin square x plus co square x रहेगा उसके बाद देखें यहाँ पर sin square x और sin square x कैंसल हो जाएगा यहाँ पर co square x यहाँ पर co square x कैंसल हो जाएगा हमारे पास बचेगा 1 over co square x और 1 over co square x को हम लिख सकते हैं second square x plus यहाँ पर हमारे पास बचेगा 1 over sin square x और sin square x को हम लिख सकते हैं co square square x अब हम इसकी integration असाली से कर सकते हैं यहाँ पर second square x की integration होगी 10 x क्योंकि 10 x की differentiation second square होती है second square x और यहाँ पर cosecant square x की integration होगी minus quote x plus c क्योंकि quote x की differentiation minus cosecant square x होती है हमने क्या किया यहाँ पर numerator में जब हमारे पास जो question था उसमें कुछ भी नहीं था तो हमने यहाँ पर इसको one लिखा फिर one की value sin square x plus quote square x put कर दी और उसके बाद denominator से sin square x को भी और quote square x को भी अलग-अलग से डिवाइड किया उसके बाद sin square x यहाँ कट गया यहाँ quote square x कट गया हमारे पास one over quote square x होता है sequence square x और one over sin square x होता है quote square x sequence square x की integration tan x और quote sequence square x की integration minus quote x और यही हमारा answer है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें आप हमें हमारे facebook page धिमान राजेश धिमान पे भी फोलो कर सकते हैं हमारी mathematics की website www.dhiman.com भी इसी तरह की question को solve करने के लिए visit कर सकते हैं धन्यवाद